तो दोस्तों, आप सबका बहुत बहुत स्वागत है Virtual Verse की एक और नई वीडियो में। तो आज की वीडियो भी होने वाली है एक कंपैरिजन वीडियो। इस वीडियो में हम Marvel के तीन सुपर हीरोज़ लेंगे और उन्हें उनके movies और कॉमिक बेसिस पर कंपेयर करेंगे और पता लगाएंगे कि कौन सा वर्जन बेस्ट है। तो चलिए बिना किसी देरी के हम वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सो लेट्स गो। तो फ्रेंड्स, हमारी इस लिस्ट में जो पहले नंबर पर सुपर हीरो आता है उसका नाम है आयरन मैन। तो चलिए आयरन मैन को हम movies के बेसिस पे डिस्कस कर लेते हैं। तो Marvel में आयरन मैन यानी टोनी स्टार्क अपनी इंटेलिजेंस के लिए और अपने आयरन मैन सूट्स के लिए जाना जाता है। आयरन मैन ने अपनी पूरी लाइफ में टोटल 93 आर्मर्स बनाए थे, जिसमें से उसने ऑफिशियली 85 आर्मर्स पहने थे। और आयरन मैन का अब तक का सबसे बेस्ट आर्मर था मार्क 85, जो कि मार्क 50 का ही बेटर वर्जन था और ये भी नैनो टेक्नोलॉजी पे ही बेस्ड था। जब टोनी स्टार्क अपने आयरन मैन आर्मर में होता है तब उसके पास सुपर ह्यूमन एबिलिटीज़ होती हैं, लेकिन अपने सूट के बिना भी वो hand to hand combat fighting में एक्सपर्ट है। और अपने आयरन मैन सूट्स के अलावा टोनी स्टार्क ने और भी चीज़ों का इन्वेंशन किया था, जैसे कि Stark Industries satellites, drones, badassium element, Ultron और एआई टेक्नोलॉजीज जैसे कि जार्विस, ईडिथ, फ्राइडे एटसेट्रा। तो चलिए अब हम आयरन मैन को कॉमिक्स के बेसिस पे डिस्कस कर लेते हैं। तो फ्रेंड्स, जैसा कि हमने देखा कि movies में टोनी स्टार्क ने कितने इन्वेंशंस किए और कौन-कौन से आर्मर्स बनाए, और इन्हीं कारणों की वजह से वो movies में फर्स्ट स्मार्टेस्ट ह्यूमन है। लेकिन कॉमिक्स में वो थर्ड या फोर्थ नंबर पर आता है और उसने टोटल 61 आर्मर्स बनाए हैं। लेकिन फिर भी टोनी स्टार्क कॉमिक्स में movies से ज़्यादा इंटेलिजेंट है। तो चलिए देखते हैं कैसे। तो कॉमिक्स में टोनी स्टार्क ने मार्क 85 से भी ज़्यादा एडवांस आर्मर्स का इन्वेंशन किया है, जैसे कि एंडोसिम्स आर्मर, जो कि एक सिम्बियोट टाइप आर्मर है और एक लिक्विड मेटल से बना हुआ है। और ये आर्मर किसी भी तरह के शेप में शिफ्ट हो सकता है और टोनी स्टार्क इसे अपने माइंड से बहुत ही ईजिली कंट्रोल कर सकता है। और इसी के साथ साथ टोनी स्टार्क ने anti celestial armour, Uru metal armour, Thor buster armour, Hulk buster armour और ऐसे कई आर्मर्स बनाए थे। लेकिन अर्थ 616 का सबसे ताकतवर आर्मर था गॉड बस्टर आर्मर। और टोनी ने ये आर्मर तब बनाया था जब वो मदरबोर्ड के साथ उसी के बनाए हुए एक अलग रियलिटी एस्केप वर्ल्ड में फंस गया था। और टोनी ने ये भी बताया था कि ये आर्मर इतना ज़्यादा पावरफुल है कि इसे रियल वर्ल्ड में इस्तेमाल नहीं किया जा सकता। और इसी के साथ साथ आयरन मैन ने एक अलग रियलिटी अर्थ 90266 में जिरैन आर्मर नाम के एक आर्मर का इन्वेंशन किया था, जिसकी पावर्स मल्टीवर्सल लेवल की थी। तो इन सब चीज़ों से हम ये तो अंदाज़ा लगा सकते हैं कि आयरन मैन कॉमिक्स में ज़्यादा पावरफुल है। तो यहाँ पर एक पॉइंट जाता है कॉमिक्स की तरफ। तो चलिए फ्रेंड्स, अब हम बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट सुपर हीरो की तरफ। हमारे इस लिस्ट में जो नेक्स्ट सुपर हीरो आता है उसका नाम है ब्लैक पैंथर। movies में ब्लैक पैंथर के पास है super human strength, speed, agility, reflexes, stamina and senses. और वो एक एक्सपर्ट मार्शल आर्टिस्ट भी है और hand to hand combat fighter भी है। जैसे कि हमने सिविल वॉर में देखा था कि जब ब्लैक पैंथर और विंटर सोल्जर की फ़ाइट हो रही थी तब बिना अपने सूट की मदद से ही ब्लैक पैंथर ने hand to hand combat fighting करके विंटर सोल्जर को हरा दिया था लगभग। और movies में जो ब्लैक पैंथर है वो अपने वाइब्रेनियम सूट की मदद से काइनेटिक एनर्जी ब्लास्ट भी कर सकता है। और movies में ब्लैक पैंथर 750 पाउंड्स तक का वेट उठा सकता है। तो चलिए ब्लैक पैंथर को अब कॉमिक्स के बेसिस पे भी डिस्कस कर लेते हैं। कॉमिक्स में जो ब्लैक पैंथर के पास सूट्स हैं वो movies से भी ज़्यादा एडवांस्ड हैं, क्योंकि कॉमिक्स में जो ब्लैक पैंथर है वो अपने सूट की मदद से टेलीपोर्ट भी कर सकता है और अपने आप को इनविजिबल भी कर सकता है। और एक बार कॉमिक्स में ऐसा भी हुआ था कि ब्लैक पैंथर कुछ समय के लिए फ्यूचर देखने लग गया था। और कॉमिक्स में ब्लैक पैंथर के पास हीलिंग फैक्टर भी है। इसके अलावा ब्लैक पैंथर कॉमिक्स में नेक्रोमेंसी नाम की एक टेक्निक को भी यूज़ कर सकता है, जिसमें वो डेड बॉडीज़ को रेज कर सकता है और उन्हें कंट्रोल कर सकता है। और ये पावर्स उसे मिली थी पैंथर गॉडेस से। और इस केस में भी कॉमिक्स की तरफ एक और पॉइंट्स जाता है। तो फ्रेंड्स चलिए अब हम आगे बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट सुपर हीरो की तरफ। तो हमारी इस लिस्ट में थर्ड नंबर पर जो सुपर हीरो आता है उसका नाम है स्पाइडरमैन। तो चलिए स्पाइडरमैन को भी अब हम movies के बेसिस पे डिस्कस करते हैं। movies में स्पाइडरमैन के पास सुपर ह्यूमन स्ट्रेंथ है, ड्यूरेबिलिटी है, स्पीड है, स्टेमिना है, एजिलिटी है, स्पाइडर सेंसेस हैं। और movies में स्पाइडरमैन 25 टू 50 टन्स तक का वेट लिफ्ट कर सकता है। Spiderman hand to hand combat fighting skills में भी एक्सपर्ट है। स्पाइडरमैन की फिजिकल स्ट्रेंथ का अंदाज़ा हम इसी बात से लगा सकते हैं कि उसने विंटर सोल्जर और फैल्कन दोनों को एक साथ ही हरा दिया था और कैप्टन अमेरिका को भी थोड़ी देर के लिए टफ फाइट दी थी, लेकिन वो फिर उनसे हार गया था। तो कहीं ना कहीं अभी स्पाइडरमैन में एक्सपीरियंस की थोड़ी कमी है, इसी वजह से वो अपने फुल पोटेंशियल को अनलॉक नहीं कर पाता है। तो चलिए अब हम स्पाइडरमैन को कॉमिक्स के बेसिस पे डिस्कस करते हैं। तो पहले की तरह ही जो पावर्स हैं वो लगभग सेम ही होंगी और उसके अलावा वो स्पाइडर्स के साथ कम्युनिकेट कर सकता है, उसके पास हीलिंग पावर्स हैं, उसके पास ऑर्गेनिक वेबिंग है, यानी कि जैसे movies में स्पाइडरमैन टेक्नोलॉजी की मदद से वेब्स बनाता है और उन्हें यूज़ करता है, लेकिन कॉमिक्स में वो ऑर्गेनिक वेब्स को भी यूज़ कर सकता है, यानी जो उसकी बॉडी के अंदर से निकलते हों। कॉमिक्स में स्पाइडरमैन एक मास्टर मार्शल आर्टिस्ट है और कॉमिक्स में स्पाइडरमैन 100 टू 200 टन्स तक का वेट उठा सकता है। तो यहाँ पर एक और पॉइंट जाता है कॉमिक्स की तरफ। तो फ्रेंड्स आज की इस कंपैरिजन वीडियो का रिजल्ट अब आपके सामने है। तो जैसा कि हम सब देख सकते हैं कि सुपर हीरोज़ के जितने भी कॉमिक वर्जन्स हैं वो सभी यहाँ पर जीत चुके हैं। और इसी के साथ साथ अब ये कंपैरिजन वीडियो भी यहीं पर ख़त्म होती है। तो फ्रेंड्स अगर आपने इस वीडियो का फर्स्ट पार्ट अभी तक नहीं देखा है तो प्लीज़ जाकर जल्दी से देख लीजिए। और इसी के साथ साथ अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो हम आपसे मिलेंगे Virtual verse की किसी और वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।